मोक्ष पाना कोई बड़ी बात नहीं है। सबसे बड़ा है कि मनुष्य धरा पर आकर के हमने मनुष्य का शरीर तो धारण किया, लेकिन मनुष्य जैसा कर्म नहीं किया। सच्चा संत जो होगा वो मरते मर जाएगा, अपने चोले को दाग नहीं लगेगा प्रभु, लेकिन उसकी कृपा होगी तो एक मिनट में शास्त्र का ज्ञान हो जाएगा।
नमस्कार, Aatma Channel देख रहे सभी दर्शकों का स्वागत है। मैं हरजेश मेहरा। आज हम लुधियाना के बड़े ही पवित्र स्थान पर पहुंचे हैं, जहां पर श्रीमद् भगवत कथा का महोत्सव चल रहा है। जहां उन्होंने हमेशा से यहाँ प्रचार करते आ रहे हैं और बड़ा ही सुंदर वचनों से इनका प्रचार होता है और लाखों लोग इनको सुनते भी हैं। और आपने टीवी चैनल और बहुत सारे चैनल्स में इन्होंने की कथा सुनी होगी, लेकिन आज लुधियाना में विराजे हैं, इनका हम स्वागत भी करते हैं और इनकी वाणी से ही हम पूछते हैं जहाँ पर आपने जो भगवत कथा शुरू की है और कैसे है, क्योंकि कहते हैं जग में सुंदर है दो नाम, राम कहो चाहे श्याम, तो कैसे ये आपके प्रभु श्याम की लीला है और आपका पूरा आपके ऊपर आशीर्वाद भी है, आपकी वाणी में भी सरस्वती है, तो कैसे आपने यहाँ ये महोत्सव को संपूर्ण कर रहा है?
पहले तो आप सभी दर्शकों को जय श्री कृष्ण और आपके लिए बहुत बहुत धन्यवाद, क्योंकि आपके माध्यम से ही जन जन में धर्म का और भगवान का दोनों का जो है नाम और प्रचार पहुंच रहा है। तो लगभग आप सभी की विशेष प्रेरणा से 20 वर्ष में आते थे लुधियाना में हो गई, 20 वर्ष में आ रहा हूँ लुधियाना में। तो आप सभी लुधियाना वासियों का बहुत स्नेह और बहुत प्रेम प्रेम मिला है, उसके लिए मैं बहुत बहुत आभारी हूँ और प्रभु से ही प्रार्थना करता हूँ ऐसे ही प्रेम निरंतर प्राप्त होता रहे। जब तक हम रहें, जब तक आते रहें, वैसे ही आपका प्रेम निरंतर प्राप्त होता रहे। तो यहाँ प्रथम पहली बार आपके पालंग गांव में ये सब भागवत कथा का आयोजन हो रहा है और तो आज जो है अंतिम दिवस है, भागवत की पूर्णाहुति है। तो यहाँ पर बहुत आनंद आया। पहली बार कथा हो रही है, लेकिन नहीं लग रहा है ऐसा कि यहाँ पहली बार आयोजन हो रहा है। सब लोगों में बहुत उल्लास और बहुत स्नेह है, बहुत उदार है और गोविंद कृपा से हर वर्ष कथा यहाँ आगामी से हर वर्ष कथा यहाँ होगी।
आपकी जो संस्था है, ये भगवत प्रचार प्रसार संस्था, ये कब से है, कितनी पुरानी है और इस संस्था का कहाँ कहाँ आपका ये शाखाएं हैं?
जी जी जी, भगवान ऐसा है कि श्री धाम गोवर्धन में इसकी प्रतिष्ठा है और वहाँ स्थापना है इसकी। बाकी तो जहाँ जहाँ कथा हो रही है, जो जो लोग जुड़ते जाते हैं, सब लोग कथा के अधिकारी और सब लोग संस्था से जुड़ जाते हैं, सब हमारे सेवाधिकारी बन जाते हैं। अपना वैसे कोई ऐसा कहें कि हम सेवाधिकारी वो है, आप सभी सेवाधिकारी हैं। जो हमसे जुड़ गया वो संस्था से जुड़ गया। संस्था से जुड़ने का मतलब उद्देश्य ये है कि जन समाज में आप जहाँ भी रहो, प्रभु के लिए, ठाकुर जी के लिए, समाज के लिए कुछ अच्छा कर जाओ, यही समाज का एक उद्देश्य है। इसका मेन जो कार्यालय है वो श्रीधाम गोवर्धन में है। बाकी तो सब जगह उसकी ब्रांच है। यहाँ पंजाब में भी ब्रांच है आपके, और जहाँ जहाँ हमारा स्थान बन गया वहाँ वहाँ ब्रांच हो गई। तो दूसरी बात यह है, श्रीधाम गोवर्धन में गोपाल अन्न क्षेत्र एवं राधा सर्वेश्वरी गौशाला, इन दोनों का जो कार्य चल रहा है वो इसी संस्था के द्वारा चल रहा है। तो लगभग इसमें पचास साठ लोग जुड़े हुए हैं अभी तक, जो आपके पंजाब के भी हैं और अन्यत्र जगह जगह के जुड़े हुए हैं।
जी। जी।
तो इस संस्था का एक ही उद्देश्य है, हम जैसे चाहें कैसे भी समाज में भगवान के नाम का प्रचार करें, धर्म का प्रचार करें और ज़रूरतमंद जो लोग हैं जिसको जो चीज़ की आवश्यकता है उसको वो सेवा उसको पहुंचाई जाए, बस यही अपना एक उद्देश्य है। और गाय सेवा का क्या भाव है, क्यों गाय सेवा की जाती है और गौ माता की सेवा सब लोग करें, यह एक उद्देश्य लेकर भी गौशाला का आरंभ किया है। अन्न क्षेत्र का उदाहरण कारण ये रखा है कि कोई भी हमारे द्वारे पर आए तो भूखा ना जाए, प्यासा ना जाए। पहले ही परंपरा थी, आजकल तो कोई किसी को पूछता ही नहीं है, लेकिन पहले ही परंपरा थी बड़े बूढ़े कि कोई द्वारे पर आ जाता था तो उसको भैया पानी पियो, भोजन करो, तब जाना यहाँ से। तो वही परंपरा को हम पुनः निर्माण कर रहे हैं, जीवित कर रहे हैं, जो समाप्त हो रही थी कि कोई भी आए और कोई भी भोजन वहाँ पाए। ये संस्था का एक आयोजन।
देखिए श्रीमद् भगवत कथा तो बहुत कथावाचक करते हैं, लेकिन जैसे मैंने सुना जहाँ जे पालम बिहार में लोग कहते हुए ऐसी कथा कभी सुनी नहीं, आपकी वाणी में बहुत मधुरता है और आपका जो कथा का उच्चारण करना वो बहुत अलग से ढंग से है। तो ऐसा कैसे आपने कहाँ क्या इसका शिक्षा ली थी?
जी जी, मैं आपको अवगत करा दूं, मेरे पूज्य गुरुदेव तो कृष्ण ठाकुर जी हैं, वृंदावन से जो हैं, और कृपा उनकी तो संपूर्ण कृपा, बिना गुरु कृपा के तो कोई बोल ही नहीं सकता।
गुरु बिना गत नहीं।
जी जी जी, बिना गुरु गत नहीं, बिना सत्संग मत नहीं, आप लोगों की कहावत में कहते हैं। तो गुरु के बिना तो कुछ भी नहीं है, अंधकार है, घोर अंधकार है। तो विशेष तो उनकी कृपा ही है, मेरी परंपरा आराध्य श्री कृष्ण की भी कृपा है और बाकी माता पिता सब आप, आप सब लोगों की भी कृपा है, क्योंकि सुनाने वाला हो सुनने वाला नहीं हो तो उसको कौन सुनेगा, और सुनने वाले हो सुनाने वाला नहीं हो तो वो क्या सुनाएगा। इसलिए आप सुनने वाले हैं, मैं सुनाने वाला हूँ, तो जो ठाकुर जी कृपा करते हैं, जो बुलवाते हैं, आप लोगों के मध्यस्थ मैं बोल देता हूँ। उद्देश्य मेरा सिर्फ यही रहता है कि कैसे कैसे भी करके ये प्रत्येक प्राणी भगवान को पहचाने, भगवान से जुड़ें और भगवान के लगन में लगें, क्योंकि बिना भगवान की भक्ति के प्राणी का उद्धार नहीं है।
उद्धार की बात करिए तो हर आदमी चाहता है मुझे मोक्ष की प्राप्ति हो, क्या संभव है?
जी जी। भगवान, ये हमारा भारतवर्ष है, यहाँ असंभव कुछ नहीं है, सब संभव ही संभव है, दृढ़ता होनी चाहिए।
क्या संभव है? दर्शकों को बता दें, अगर मोक्ष की प्राप्ति करनी है तो आपको ये कर्म करने पड़ेंगे, क्योंकि कृष्ण जी ने बोला कर्म जो है सबसे उत्तम है, कर्म करो, फल की इच्छा मत करो।
जी। बिल्कुल बिल्कुल भगवान, आपने बहुत सुंदर बढ़िया प्रश्न किया। और देखिए, प्रश्न करने वाले भी, प्रश्नकर्ता भी प्रश्न करने लायक हों। कहने का मतलब ये है, हर किसी को प्रश्न करना भी नहीं आता। ऐसे बेतुके के प्रश्न करते हैं, इनका उत्तर ही नहीं होता। जो आपने जो प्रश्न किया वो बहुत ही बेहतरीन और बहुत ही अद्भुत, जो समाज में एक नया आयाम पैदा करेगा। तो आपने कहा कर्म की बात, तो देखो भगवान मोक्ष तो कोई भी पा लेता है, मोक्ष पाना कोई बड़ी बात नहीं है। सबसे बड़ा है कि मनुष्य धरा पर आकर के हमने मनुष्य का शरीर तो धारण किया, लेकिन मनुष्य जैसा कर्म नहीं किया। जिसने मनुष्य शरीर धारण करके मनुष्य जैसा कर्म कर लिया, उसको किसी भी मोक्ष पाने की कामना नहीं करनी है, उसका तो मोह तो ऑटोमेटिक जीते जी मोक्ष हो जाता है। अब जो मनुष्य का शरीर पा करके पशुवित काम कर्म कर रहा है और वो सोचे कि मुझे स्वर्ग मिल जाए, असंभव है।
बिल्कुल बिल्कुल।
इसलिए मनुष्य शरीर पा करके अच्छा कर्म करो, कोशिश ये करो मैं किसी को कष्ट ना दूँ, किसी को दुख ना दूँ, किसी की चुगली ना करूँ, किसी का माल ना मारूँ, जरूरतमंदों के मैं काम आऊँ, भगवत सेवा करूँ, भगवान आराधना करूँ, जन सेवा करूँ, तो ऑटोमेटिक आप कल्याण हो आपका, उसमें कोई संशय ही नहीं है। कहने का मतलब ये, आप पानी पियोगे तो प्यास तो बुझेगी बुझेगी, जब पानी पियोगे नहीं तो प्यास कहाँ से बुझेगी, जब कर्म करोगे नहीं तो मोक्ष कहाँ से होगा। अब हम कर्म करने ही नहीं अच्छा बुरा कर्म कर रहे हैं और मोक्ष की कामना कर रहे हैं, अब गलत रास्ते पे जाकर मंजिल पे कौन पहुँचाए बताओ मुझे। जाना है इधर और जा रहे हो इधर, तो फिर भटकोगे ना भटकोगे। तो अच्छे कर्म करें, परमात्मा अपने आप मोक्ष देगा।
आपने बात करी जैसे राम राज्य होता था, प्रभु राम का जब राज्य था, और इस आज के राज्य में क्या फर्क समझते हैं आज?
प्रभु प्रभु जी बहुत फर्क है। वैसे तो राम राम परमात्मा जब रहते थे तब की तो बात ही कुछ और थी, लेकिन अभी भी भगवान कहीं गए थोड़े ही हैं।
अभी भी हम कहते हैं ना राम राज्य होना चाहिए।
बिल्कुल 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 आएगा, क्यों नहीं आएगा? रामराज आएगा और धीरे धीरे उसका परिवर्तन असर पड़ रहा है। भैया पहले हिंदू सोया हुआ था, आज जग रहा है। आप देखें कि वही राम मंदिर जिसकी हम आंखें फाड़ कर देख रहे थे, हमने तो कल्पना ही सोचती थी, हमने तो सोचना ही छोड़ दिया था कि शायद मंदिर बनेगा, लेकिन पुनः वो इच्छा जागृत हुई और उदय हो रही है और कामना पूर्ण भी होगी।
सोचना छोड़ दिया।
आरंभ काम आरंभ हो गया, दूसरा नंबर काशी का भी आ गया, तीसरा मथुरा का भी आएगा और भी आएंगे, सब बढ़िया होगा, आनंद होगा। रामराज क्यों नहीं आएगा? आ जाएगा और आरंभ हो गया। रामराज आने की घड़ी आरंभ हो गई है।
जब से रामलला का मंदिर बनना शुरू हुआ है तो आप जैसे सनातन धर्म के लोग जितने भी हैं, हिंदू हैं, सब उनमें जागृति एक अलग सी आ चुकी है, इसका क्या कारण समझते हैं?
जी जी बिल्कुल सरकार, बिल्कुल। इसका कारण देखो प्रभु जी, कुछ तो कुछ तो हमारी सरकार है और कुछ हमारे महात्मा संत जन हैं, क्योंकि उनका प्रमुख दायित्व है, क्योंकि नेतृत्व हमारा संत कर रहे हैं।
सरकारें हैं।
और प्रभु जी जिस राज्य का, जिस नगर का, जिस देश का नेतृत्व संत करते हैं, वो तो परिवर्तन ऑटोमेटिक होगा, क्यों नहीं होगा? धर्म ध्वजा फैलाएगी, संत महात्मा जहाँ हैं वो जय जयकार होती है। और जिस नगर में साधु महात्मा संत नहीं है तो वो तो वीरान है प्रभु जी। तो संतों ने नेतृत्व किया, आज गोविंद कृपा से सरकार भी बढ़िया आई और सरकार और सम सब के सहयोग से ये कार्य आरंभ हो रहा है और प्रगति की ओर बढ़ रहा है आगे।
आप समझते हैं, आप संतों की बात करिए, मैं छोटा सा बुरा ना माना, संतों में भी बहुत से जो है ना गलत अनुभव देखे हैं।
जी।
संतों भी आज जेल में हैं, चाहे आसाराम हो चाहे कोई बड़े तरह के संत हैं, तो उन संतों को भी आप उपदेश देना चाहेंगे, क्योंकि आप भी कथा का वाचक हैं इतने, तो अपनी कथा में उपदेश दीजिए, क्योंकि संतों की बाणा डालकर वो संतों की जो कहते हैं ना पांचों उंगलियां बराबर तो नहीं होती, लेकिन संतों की जो परंपरा उनको जो है दाग लगा देते हैं कई संत।
हाँ हाँ। जय हो, जय हो, जय हो, जय हो, जय जी। बिल्कुल आपने बहुत सुंदर बात कही। मैं आपकी बात का प्रतिबोधन करता हूँ, अनुवादन करता हूँ और बहुत बहुत साधुवाद दे रहा हूँ कि आप जो ये शब्द निकाल करके ला रहे हैं, एक समाज के लिए बहुत सुंदर कीर्ति ला रहे हैं आप। तो भगवान, आपने कहा कि जो जेल में पड़े हैं, जो संत हैं, देखो मैं उनको संत नहीं मानता। आप समझें कि कालयमन भी संत का भेष बना कर गया था, कालयमन गया था तो वो संत तो नहीं था, संत का भेष बनाया था, परिणाम क्या हुआ? वो संत नहीं रहा था, उसका नाटक खुल गया। तो वैसे ये लोग हैं। सच्चा संत जो होगा वो मरते मर जाएगा, अपने चोले को दाग नहीं लगेगा प्रभु। जिसके चोले में दाग लग गया उसका फिर क्या, उसका कोई जहां में कोई उसका है नहीं है। जो अपने आप को बिगाड़ लिया उसका कौन होगा? क्योंकि सर्व संत की पहचान और संत का सर्वधर्म तो ये चोला है, इसी से पूछता है वो, और यही हमने नीलाम कर दिया, हमारा फिर कौन है? तो ये ध्यान रखें प्रभु जी, आप भी ध्यान रखें, आप भी अपने माध्यम से कहें सब लोगों को कि संत जो होता है ना, वो कभी भी अपने देश को, अपने ईश्वर को, अपनी गति को, अपने धर्म को कलंकित नहीं करता है। जिसने अपने धर्म को कलंकित किया, अपनी जाति को कलंकित कर दिया, वह साधु के वेश पर छुपा हुआ बहरूपिया है। और आज ना कल उसको परिणाम, चाहे मैं हुआ प्रभु जी, चाहे आप हुए, भगवान के यहाँ न्याय सबके लिए है। भगवान सबको सम्मान भी देते हैं। तो उन लोगों ने उनको भगवान माना, वो अपने आप में अहंकार में आ गए, धर्म की अवहेलना करने लगे, कुकर्म करने लगे, परिणाम क्या हुआ आपके सामने सब कुछ। भाई प्रत्यक्षम किम प्रमाणम, प्रत्यक्ष के लिए कोई प्रमाण की आवश्यकता नहीं है। तो जो बुरा करेगा उसको दंड मिलना है। इससे बड़ा मैं तो करूँ ये अच्छा हुआ, बहुत अच्छा हुआ, ये तो बहुत अच्छा हुआ कि कलयुग में ही भगवान ने सबको दिखा दिया कि भगवान है कि नहीं है। जो राजा महाराजाओं की तरफ पूछते थे, भगवान की तरफ पूछ रहे थे, आज वो जेल में। उन्हें कर्म बुरे नहीं किए होते तो जेल में होते वो, वो आज़ाद होते थे, लेकिन कहीं ना कहीं उनके कर्म में खोट था, भगवान ने दंड दे दिया। तो भगवान तो हमारे, हमको खुश होना चाहिए और हम खुश होते हैं इस चीज़ पर। एक तरह हमको दुख होता है कि हमारे धर्म में ऐसे लोग आ गए जिन्होंने हमारे धर्म को कलंकित कर दिया, लेकिन एक और हम खुशी भी होते हैं कि चलो जो हुआ सो हुआ, लेकिन हमारा भगवान सब लोगों को प्रतीत हो गया कि भगवान है, वो निर्णय कर देता है। तो इन्होंने बुरा किया तो आज जेल में पड़े हुए हैं। वो चाहते तो जेल में नहीं जा सकते थे, क्यों? बड़े बड़े लोग उनके पैर छूते थे, उनके आगे पीछे घूमते थे, जज जैसे उनके वकील जैसे पुलिस वाले बड़े बड़े, तो वो चाहते तो उनको कुछ नहीं हो सकता था। लेकिन परमात्मा के सामने किसी की नहीं चलती, चाहे कोई कितना बड़ा हो, उससे बड़ा कोई नहीं है। तो दूध का दूध और पानी का पानी सामने हो गया प्रभु।
बिल्कुल, अ, क्योंकि हमेशा ही जब कोई भी प्राणी जब आस्था रखता है प्रभु में तो संतों में सबसे पहले आस्था रखता है ये संत है, क्योंकि इनके ऊपर आशीर्वाद पहले भगवान का है, भगवान के ज़्यादा नज़दीक हो।
जय हो, जय हो, जय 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 जय, बिल्कुल।
तो आप प्रभु के जैसे कहते हैं ना, प्रभु श्याम है, सोलह कला संपूर्ण है, तो आपको कितना अ, समझते हो कि मैं प्रभु के कितने करीब है? तो आप
प्रभु देखो, मैं तो ऐसा तो नहीं बता सकता कि कितना भगवान के करीब हूँ, बस उसके चरणों में लगा रहता हूँ। प्रभु जी करीब तो वो करता है, इंसान क्या होगा, उसकी मेहर नहीं है ना जब तक, तो आप लाख प्रयास कर लो, कितनी भी पोथी पढ़ लो, ग्रंथ पढ़ लो, कुछ होने वाला नहीं है।
बिल्कुल। हम्म।
लेकिन उसकी कृपा होगी तो एक मिनट में शास्त्र का ज्ञान हो जाएगा।
हम्म।
पोथी पढ़ पढ़ जग हुआ पंडित है ना कोई, और ढाई अक्षर प्रेम का पढ़े सो पंडित होए।
कोई बिल्कुल।
तो इसकी कृपा के बगैर ना कोई पंडित बन सकता है, ना कोई ज्ञानी बन सकता है, ना कोई वैरागी बन सकता, ना ही कोई भक्त बन सकता है।
बिल्कुल।
इसकी कृपा नहीं होगी, मर्जी नहीं होगी, इच्छा नहीं होगी, कुछ भी नहीं हो सकता। रही बात, लगभग मुझे लगभग लगभग समथिंग समथिंग जो है पच्चीस वर्ष होने जा रही है कथा करते करते। आप सभी भक्तों के बहुत प्रेम प्रेम मिला, दुलार मिला, और मेरे प्रभु की कृपा तो यही है। बस प्रभु से यही याचना है, प्रभु जब तक जिए बस आपके नाम की महिमा, आपकी कथा गाते गाते ही शरीर निकले प्राण, तो इससे बढ़िया और कुछ चाहिए नहीं।
बिल्कुल, प्रभु की जब तक इच्छा नहीं होती, प्रभु का आशीर्वाद प्राप्त नहीं होता, तब तक कुछ भी नहीं कर सकते, चाहे संत हो, चाहे महात्मा हो, चाहे गुरु हो। अ, हम भी अपने Aatma Channel के सभी दर्शकों को कहते हैं कि आप ज़रूर हमारे जो कथावाचक जो बहुत ही अ, इनकी मधुर वाणी है अ, पंडित श्याम सुंदर जी के, अ, आप ज़रूर इनकी कथा सुनें और आप अपना जो जीवन है वो उसको एक अलग से महत्व बनाएं, क्योंकि आजकल का जीवन जो है बहुत ही व्यस्त है, लेकिन थोड़ा सा समय निकाल कर कथा जरूर सुनें ताकि आपके जो अ, दिमाग में जो अ, कहते हैं क्रूड बातें हैं वो शायद निकल जाएं और प्रभु के चरणों में आपका मन लगे। जैसे कि उन्होंने बताया कि 25 साल हो चुके हैं, तो 25 साल प्रभु की कृपा इन पर रही है, तो ये कृपा आप पर भी बरसाते हैं इनकी कथा से माध्यम से। तो ऐसे ही Aatma Channel आप देखते रहें और आपसे हम मिलवाते रहेंगे और साधु संतों के साथ। कैमरामैन जसविंदर के साथ राजेश मेहरा, Aatma Channel, लुधियाना।